नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम कुछ एग्रोनॉमी के क्वेश्चन हैं उन पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात करें अपने तो सबसे पहला क्वेश्चन है, अस शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई? यानी कि अस के बारे में आप जानते होंगे। अस यानी कि जैसे धान होता है, धान की चार तीन उप प्रजातियाँ होती है, कौन कौन सी? अस है, अमन है, बोरो है। तो उसमें से जो अस होता है तो उस अस शब्द की उत्पत्ति है वो किस भाषा के शब्द से हुई है? तो ये हमें क्वेश्चन पूछा गया है। तो हमें ध्यान रखना है अस शब्द की उत्पत्ति है वो संस्कृत भाषा के आँसू शब्द से हुई है। कौन से शब्द से हुई है? आँसू शब्द से हुई है। शब्द कौन सा है? आँसू। और इस आँसू की अगर मैं बात करूँ, इसके अर्थ की बात करूँ तो इसका अर्थ होता है जल्दी या शीघ्र। यानी कि इसका अर्थ होता है वो क्या होता है? जल्दी या शीघ्र। तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। आगे चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। तो हमें ध्यान रखना है अस शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के शब्द से हुई है। दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं अपने। तो ये है हमारा दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, धान की डेपोक विधि में बीज दर रखी जाती है। यानी धान की जो डेपोक विधि होती है उसमें यानी कि जो सीड रेट होती है वो कितने रखी जाती है। धान की डेपोक विधि होती है उसमें जो हमारी बीज दर है वो कितनी रखी जाती है? लगभग यानी कि डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति वर्ग हेक्टेयर रखी जाती है। सॉरी, लगभग यानी कि डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर रखी जाती है। आपको पता है लगभग यानी कि डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर रखी जाती है। और यानी कि एक हेक्टेयर में अगर हमें फसल की बुआई करनी है तो लगभग पच्चीस से तीस वर्ग मीटर, पच्चीस से तीस वर्ग मीटर क्षेत्रफल की हमें आवश्यकता होती है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो बीज दर कितनी रखी जाती है? डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर। और एक हेक्टेयर में बुआई करने के लिए अगर हमें क्षेत्रफल के पूछ ले तो कितना रखना है? पच्चीस से तीस वर्ग मीटर क्षेत्रफल हम रखते हैं। अगले तीसरे नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। तीन नंबर हमारा क्वेश्चन है। तीन नंबर क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, तीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने। तीन नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है धान में, धान के खेत में प्रति हेक्टेयर हम क्या है पंद्रह किलोग्राम अगर किसका प्रयोग करें? नील हरित शैवाल, नील हरित शैवाल यानी कि बीजीए, ठीक है, नील हरित शैवाल या बीजीए यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी का अगर प्रयोग प्रति हेक्टेयर करते हैं तो कितने किलोग्राम नाइट्रोजन की बचत होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि धान के खेत में अगर क्या पंद्रह किलोग्राम नील हरित शैवाल का अगर प्रयोग करते हैं तो प्रति हेक्टेयर कितने किलोग्राम नाइट्रोजन की बचत होती है? तो हमें ध्यान रखना है अगर प्रति हेक्टेयर हम पंद्रह किलोग्राम नील हरित शैवाल का प्रयोग करेंगे तो प्रति हेक्टेयर लगभग बीस किलोग्राम नाइट्रोजन की बचत होती है। ठीक है, तो ये हो गया तीसरा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने चलते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा, किस फसल को ड्रोसोफिला कहा जाता है? ड्रोसोफिला के बारे में बता दूँ, ड्रोसोफिला यानी कि एक मक्खी होती है जिस पे क्या है, बायोलॉजी की अगर बात करूँ तो बायोलॉजी में सबसे ज़्यादा जो प्रयोग होते हैं वो किस पे किए जाते हैं, ड्रोसोफिला मक्खी पे किए जाते हैं। तो ये पूछ रहा है किस फसल को फसलों की ड्रोसोफिला कहा जाता है, तो फसलों की ड्रोसोफिला किसे कहा जाता है, मक्का पर। यानी कि जो हम फसलों के अंदर बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रयोग करते हैं, जो भी वैज्ञानिक जो प्रयोग करते हैं वो सबसे ज़्यादा किस फसल पे करते हैं, मक्का पे करते हैं। तो यानी कि ये हो गया हमारा चौथा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मक्का में सफ़ेद कलिका यानी कि वाइट बड जो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है, सफ़ेद कलिका या इसे वाइट बड बोलते हैं, वाइट बड किस पोषक तत्वों की कमी से होता है? तो ये हमें ध्यान रखना है। जो यानी कि वाइट बड या सफ़ेद कलिका रोग होता है ये किसकी कमी से होता है, जिंक की कमी से होता है। मक्का में कौन से पोषक तत्वों की कमी से होता है, जिंक की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ये सभी क्वेश्चन हैं जो आपके एग्रीकल्चर सुपरवाइजर के लिए और JET, ICAR, BHU सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, मक्का की चारे हेतु बीज रख यानी चारे हेतु फसल, चारे वाली फसल है उसके लिए मक्का की बीज दर कितने रखे हैं? तो यानी कि चारे वाली फसल के लिए लगभग यानी कि 40 से 50 किलोग्राम क्या है प्रति हेक्टेयर बीज दर रखी जाती है। तो मक्के की चारे वाली फसल के लिए अगर बीज दर पूछ ले तो कितने रखते हैं, 40 से 50 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज दर रखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, गेहूँ में अंकुरण हेतु न्यूनतम तापमान, अगर न्यूनतम यानी कि अब तापमान क्या है, एक तो होता है उपयुक्त तापमान, ठीक है, ऑप्टिमम टेम्परेचर या उपयुक्त तापमान बोलते हैं, एक होता है न्यूनतम यानी कि सबसे कम जो तापमान, अगर उससे कम अगर तापमान हो जाता है तो गेहूँ की वृद्धि रुक जाती है। तो न्यूनतम तापमान की बात करें तो लगभग गेहूँ का 3.5 से लगभग 4.5 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है, तो ये न्यूनतम तापमान होता है गेहूँ की फसल के लिए। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूँ में अनावृत कंद रोग से बचाव हेतु तो किस माह में बीजों को सौर उपचार करना चाहिए? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गेहूँ में अनावृत कंद रोग से बचाव के लिए हम क्या करते हैं, सौर उपचार, ठीक है, सोलर ट्रीटमेंट करते हैं, तो वो कौन से महीने में करना चाहिए, ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मई जून के महीने में हमें ये अनावृत कंद के रोग से बचाव के लिए सौर उपचार करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूँ की बाली में पाई जाने वाली, यानी कि आपने देखा हो गेहूँ की बाली में इस प्रकार एक संरचना पाई जाती है, टेढ़ी मेढ़ी संरचना, इस संरचना को क्या कहते हैं? तो ये संरचना होती है हमारी क्या कहलाती है, रेचिस कहलाती है। संरचना यानी कि जो गेहूँ के अंदर टेढ़ी मेढ़ी संरचना होती है उसे क्या कहते हैं, रेचिस कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से जौ की कौन सी किस्म छिलका रहित नहीं होती? यानी कि छिलका रहित, यानी कि इसमें जो क्वेश्चन पूछना चाह रहा है वो पूछ रहा है कि जैसे छिलका रहित नहीं है वो पूछ रहा है हमसे। तो डोलमा है छिलका रहित होती है, हिमानी है ये भी छिलका रहित होती है, कर्ण थ्री ये भी छिलका रहित होती है। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? अंबर। ये यानी कि छिलका सहित होती है, यानी कि इसके ऊपर के अंबर पे छिलके पाए जाते हैं। बाकी ये तीनों हैं जो क्या है हमारी छिलका रहित किस्में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से जौ की लवणता सहनशील किस्म कौन सी है? ठीक है, लवणता सहनशील किस्म की अगर बात आती है कौन सी है तो हमारी कौन सी है? बी एल टू, ठीक है, या बिलाड़ा टू है जो हमारे क्या लवणता सहनशील किस्म है, ये हमें ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे तो कमेंट करें, लाइक करें। अगला है ज्वार के अनाज हेतु, यानी कि ज्वार की हम क्या ज्वार को क्या है एक तो चारे हेतु भी काम में लेते हैं, उसके अलावा क्या अनाज उत्पादन। तो अगर क्या है ज्वार की फसल को अनाज उत्पादन हेतु काम में ले रहे हैं तो उसकी बीज दर कितनी रखी जाएगी? तो नौ से दस किलोग्राम उसकी क्या है अनाज उत्पादन हेतु बीज दर रखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा जीन ज्वार से संबंधित है? तो पहला है डी जी वो जीन, ये किससे संबंधित है? आपको पता है धान से, ठीक है। उसके बाद अगला जीन दिया हुआ है टिप तेईस ए, ये कौन सी फसल से है? बाजरा से संबंधित है। उसके बाद ओपेक टू, ओपेक टू आपको पता है कौन सी फसल से संबंधित है? मक्का की फसल से संबंधित है। उसके बाद काफिर, ये हमारा उत्तर होगा, यानी कि काफिर का संबंध है वो किस फसल से है? ज्वार की फसल से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, धान की कटाई करने पर चावल व छिलके का अनुपात कितना होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि धान की कटाई करने बाद चावल व छिलके का अनुपात, चावल व छिलके का अनुपात कितना होता है? दो अनुपात एक होता है, ठीक है। आपने देखा होगा जो यानी कि चावल का जो हुल्लिंग प्रतिशत होता है, चावल में हुल्लिंग प्रतिशत होता है वो कितना होता है? लगभग छियासठ प्रतिशत होता है, ठीक है। तो चावल और छिलके का अनुपात पूछ ले तो कितना होगा? लगभग दो अनुपात एक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरालीस में बंगाल दुर्भिक्ष का कारण धान का कौन सा रोग था? यानी कि धान के कौन से रोग के कारण क्या हुआ था? जो बंगाल दुर्भिक्ष हुआ था वो कौन से रोग के कारण? तो धान का ब्लास्टा रोग ये भी नहीं है, जीवाणु यानी कि धान का जीवाणु पत्ती झुलसा ये भी नहीं है, धान का भूरा पत्ती रोग यानी कि ब्राउन ब्राउन लीफ स्पॉट, इसके कारण क्या है जो उन्नीस सौ तिरालीस में बंगाल दुर्भिक्ष हुआ था, ठीक है, वो किसके कारण होता है? धान के भूरा पत्ती रोग के। और लास्ट धान का टुंगरा रोग, ये भी नहीं है तो हमारा उत्तर क्या हो जाए? धान का भूरा पत्ती रोग। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। आपको कैसा लगा? अच्छे लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।